अब हम भारत में भ्रष्टाचार पर चिंता बढ़ाने वाली एक रिपोर्ट के बारे में आपको बताएंगे। आप तो सब जानते हैं भारत को एक भ्रष्ट देश माना जाता है क्योंकि हमारे देश में चारों तरफ भ्रष्टाचार है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे देश में हमारे समाज ने, हम सब लोगों ने भ्रष्टाचार को अब दिल से स्वीकार कर लिया है। भ्रष्टाचार अब हमें बुरा भी नहीं लगता और हम ये मानकर चलते हैं, जब कोई एस्टिमेट लगाते हैं, हम कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, अपना कोई काम करवाना चाहते हैं, तो जब हम उसका एक एस्टिमेट लगाते हैं कि कितना खर्चा होगा, तो उसमें रिश्वत के पैसे अलग से हम लगाकर चलते हैं कि इतना पैसा रिश्वत में लगेगा। और अब हमें ये बात चुभती भी नहीं है। और जो लोग रिश्वत का पैसा ले लेकर भ्रष्टाचार करके इस देश में अमीर बन चुके हैं, बड़े बड़े बंगलों में रहते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियों में चलते हैं, बड़े बैंक बैलेंस हैं, उन सब लोगों को अब हम सम्मान की दृष्टि से देखते हैं। अब हमें उन लोगों से नफरत नहीं होती, उन लोगों से घृणा नहीं होती और हमें ऐसा लगता है कि ये लोग बड़े लोग हैं। दुनिया के corruption पर रिसर्च करने वाली ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की नई रिपोर्ट आ गई है। हर साल आती है रिपोर्ट, इस साल भी आई है नई रिपोर्ट। और इसमें जो एशिया की रिपोर्ट है उसमें भारत को एशिया का सबसे भ्रष्ट देश बताया गया है। इसमें आपको कोई भी हैरानी नहीं हुई होगी। रिश्वतखोरी के मामले में भारत पूरे एशिया में पहले नंबर पर है। उनतालीस परसेंट भारतीयों ने यह माना कि उन्होंने पिछले बारह महीनों में रिश्वत दी है। सैंतीस परसेंट के साथ कंबोडिया दूसरे और तीस परसेंट के साथ इंडोनेशिया तीसरे नंबर पर है। अब आपको एशिया में सबसे ईमानदार देशों के बारे में भी बता देते हैं, क्योंकि ईमानदारी अभी मरी नहीं है। आज भी इस दुनिया में ऐसे देश हैं, लोग हैं जो ईमानदार हैं। एशिया में मालदीव्स और जापान में सिर्फ दो परसेंट लोग ही ये मानते हैं कि उन्हें कभी रिश्वत देनी पड़ी। तीसरे नंबर पर दक्षिण कोरिया है, यानी ये एशिया के सबसे ईमानदार देश हैं जो आपकी स्क्रीन पर है। अब आपको बताते हैं भारत में कौन कितना भ्रष्ट है। छियालीस परसेंट लोग मानते हैं कि भारत में पुलिस सबसे ज्यादा भ्रष्ट है। छियालीस प्रतिशत मानते हैं स्थानीय अफसर भ्रष्ट हैं। बयालीस परसेंट लोग मानते हैं कि सांसद भ्रष्ट हैं। इकतालीस परसेंट लोगों को लगता है सरकारी विभागों में भ्रष्टाचार है। बीस परसेंट लोगों ने कहा कि अदालतों में जज और मजिस्ट्रेट भी भ्रष्ट हैं। अब ये बहुत चिंताजनक बात है जो आपकी स्क्रीन पर बीस परसेंट लोग दिख रहे हैं आपको, ये चिंता की बात है। इससे पहले लोग पुलिस को भ्रष्ट मानते थे, हमें कोई हैरानी नहीं। स्थानीय अफसर जो हैं उन्हें भ्रष्ट मानते थे, सांसदों को भी मानते थे, सरकारी कर्मचारियों को भी मानते थे, इसमें हम बिल्कुल हैरान नहीं हैं। लेकिन इस बार बीस परसेंट लोगों ने न्याय व्यवस्था पर भी उंगली उठाई है, अदालतों पर उंगली उठाई है। ये बहुत चिंताजनक बात है भारत जैसे देश के लिए। आपको यह भी जानना चाहिए कि कौन सा भ्रष्टाचार कितनी बड़ी समस्या है। नवासी परसेंट भारतीयों के लिए सरकारी भ्रष्टाचार सबसे बड़ी समस्या है। उनतालीस परसेंट लोगों को सरकारी काम में रिश्वतखोरी, छियालीस परसेंट लोग सिफारिश को बड़ा भ्रष्टाचार मानते हैं कि हर काम में सिफारिश करानी पड़ती है। अठारह परसेंट ने कहा वोट के लिए नोट को उन्हें भ्रष्टाचार बताया। और अब तक अब एक सबसे ज्यादा चिंता वाली जानकारी है, ग्यारह परसेंट लोगों ने माना कि काम के बदले शारीरिक शोषण सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है। तो ये एक नई बात इस सर्वे में आ रही है। ग्यारह परसेंट लोग ये कह रहे हैं कि काम के बदले शारीरिक शोषण हो रहा है और ये सबसे बड़ा भ्रष्टाचार उनके लिए है। और इसी के तहत मी टू जैसी कैंपेन्स कवर होती हैं। अब आपको बताते हैं पिछले एक साल में भारत में भ्रष्टाचार बढ़ा है या कम हुआ है। सैंतालीस परसेंट भारतीयों ने यह माना कि देश में भ्रष्टाचार पहले से ज्यादा हो गया है। सत्ताईस परसेंट ने माना भारत में भ्रष्टाचार कम हुआ है। तेईस परसेंट ने कहा कि एक साल में कुछ नहीं बदला, जैसा था वैसा ही है। और तीन परसेंट लोगों ने कहा कि इस पर उनकी कोई राय नहीं है, वो कह नहीं सकते इसके बारे में। अब पूरे एशिया में भ्रष्टाचार के कुछ आंकड़े देखिए ताकि आप समझ सकें कि एशिया में भारत की corruption रेटिंग क्या है। जैसे हमारी टीवी की जो रेटिंग आती है टी आर पी रेटिंग, ऐसे ही ये देशों की corruption रेटिंग है। तो इस corruption रेटिंग में कौन कहां खड़ा है ये देख लीजिए। एशिया में तेईस परसेंट लोगों ने माना कि पुलिस सबसे भ्रष्ट है। सत्रह परसेंट लोगों ने कहा अदालतें सबसे भ्रष्ट है। सोचिए, एशिया में लोग दूसरे नंबर पर अदालतों को मान रहे हैं कि यह सबसे भ्रष्ट है। यहां गौर करने वाली बात है कि भ्रष्टाचार की सजा देने वाले कोर्ट को भी जनता अब भ्रष्ट समझ रही है। यानी भ्रष्टाचार को लेकर जिन अदालतों में मुकदमा चलता है उन अदालतों पर ही सवाल उठा रही है एशिया की जनता। यह दुखद है और बहुत चिंताजनक है, क्योंकि जब अदालतें जहां से फैसले आते हैं, अगर उन फैसलों पर ही प्रश्न चिन्ह लगने लगेंगे तो फिर आप किसका फैसला मानेंगे। सत्रह परसेंट लोगों ने कहा कि पहचान पत्र बनाने वाले विभागों में सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार है। स्कूल, जरूरी सेवाओं और अस्पताल भी लोगों की नजर में रिश्वतखोरी के बड़े अड्डे बन चुके हैं।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.